राजधानी शिमला के साथ लगते बड़ागाँव सीवरेज प्लांट का गंदा पानी साथ लगते खड्डों में खुला छोड़ा जा रहा है, जिससे खड्ड का पानी पूरी तरह से दूषित हो रहा है। इस खड्ड में पशु पानी पीते हैं और फसलों को भी इसी खड्ड से पानी दिया जा रहा है। लेकिन पानी के दूषित होने से जहां फसलें खराब हो रही हैं, वहीं पशु भी बीमार हो रहे हैं। गाय के पेट में ही बच्चे मर जा रहे हैं। इसके साथ ही आसपास प्राकृतिक जल स्रोत भी दूषित हो रहे हैं, जिससे फिर से बीमारियां फैलने का खतरा बना हुआ है। हालांकि पिछले कई वर्षों से लोग जिला प्रशासन, जल निगम से लेकर सरकार तक इसको लेकर शिकायत करते आ रहे हैं, लेकिन किसी के कान पर जूं तक नहीं रेंग रही है। स्थानीय लोगों ने मंत्री अनिरुद्ध से इस गंदगी से राहत दिलाने की मांग की है। स्थानीय लोगों का कहना है कि लाल पानी बड़ागाँव के पास सीवरेज प्लांट है और उससे निकलने वाला गंदा पानी साथ लगती खड्ड में छोड़ा जा रहा है, जिससे खड्ड का पानी पूरी तरह दूषित हो गया है।
ये जो बड़ागाँव सीवरेज प्लांट से जो ये पानी छोड़ा जा रहा है, ये इतना ख़राब पानी आ रहा है कि इस पानी को आप किसी भी चीज़ में यूज़ नहीं कर सकते। यहाँ जैसे कि हम अपने पशु को चराने के लिए भेजते हैं तो हमारे पशु इस पानी को पी तो रहे, लेकिन इससे बहुत तरह की बीमारियाँ फैल रही है यहाँ पे। अच्छा, जो यह पानी हमारे खेतों में भी यूज़ हो रहा है, इससे हमारी फसलें बहुत ख़राब हो रही है। यहाँ पे कई तरह के कीट पैदा हो रहे हैं इस गंदे पानी की वजह से। तो हमारा सरकार से यही अनुरोध है कि इस ट्रीटमेंट प्लांट को जो बड़ागाँव में चल रहा है, इसको कुछ सही तरह से वो करे अपना।
मैं योगेश्वर दत्त शर्मा, गांव क्यार, पोस्ट ऑफिस पिहुड़िया, अपने इन गांव वासियों के माध्यम से सरकार के ध्यान में ये बात लेना चाहता हूँ कि जो ये साथ में हमारे शिमला से आउटर बड़ा गांव का जो आपका सीवरेज प्लांट है तथा शिमला से डायरेक्ट इतनी गंदगी पानी में चल रही है कि जिसका हिसाब कोई नहीं। इससे हमारे को नुकसान इतना हो रहा है कि जो पहले कृषि होती थी वो नहीं हम प्रॉपरली कर पा रहे। ये पानी खेतों में लगाते हैं तो क्रॉप जल जाती है। पशु अगर इस पानी को पी ले तो पशु कई बीमारियों के शिकार हो रहे हैं। कई कई पशु के तो जो गौएँ वगैरह बेचारी वो पेट में ही बच्चे ख़त्म हो रहे हैं उनके। यहाँ तक कि अब इसके अलावा पॉल्यूशन इतना ज़्यादा हो रहा है कि रात को भी हम लोग जिनके हमारे नज़दीक नज़दीक घर है इसी खड्ड के साथ साथ में रात को नहीं सो सकते। हमारी जो टूरिज़्म इंडस्ट्री है जो शादोपुल में थी, ऊपर थी, वो इसी वजह से ख़त्म हुई क्योंकि बिल्कुल एकदम सीवरेज ऐसा आ रहा जैसा शिमला से आता है, कोई ट्रीटमेंट इस प्लांट का है नहीं। इसमें सबसे बड़े कमी इस बड़ागाँव वाले प्लांट में है, जिसमें ना ही ये ट्रीट होता प्लांट, ना ही इसका कोई, जैसा बताया गया था कि हम लोगों में शुरू शुरू में जब ये प्लांट लगा ही था कि भाई इसके हम छानेंगे, इस तरीके से खाद बनाएंगे, आज की डेट में जैसा शिमला से आता है वैसा ये नीचे खड्ड को पा देता। मैं आपका ध्यान इस सरकार की ध्यान में लाना चाहूँगा कि हमने पहले भी इस बारे में बहुत भारी विभागीय स्तर पे बातचीत की, कलेक्टर साहब को हमने रिटर्न वो दिए, पर्सनली हम खुद मिले, और जो आपका ये विभाग है सीवरेज शिमला जल प्रबंधन, इनके दफ्तरों में जाके भी रिटर्न हमने ये दिए हुए।
शिमला जल प्रबंध।
इन्होंने आश्वासन पिछले साल से, पिछले साल की मार्च तक वेट करो, ये बिल्कुल आपको देखने को ही नहीं मिलेगा। और राज्यों में हम सुनते रहते हैं खबरें, गडकरी की हम कल ही बात सुन रहे थे, उन्होंने ये जो आपका बॉम्बे का जो आपका सीवरेज प्लांट्स है 98% तक पानी साफ करके क्या नाम ज़मींदारों को दिया जा रहा है, दूसरे प्रोजेक्टों में दिया जा रहा है। इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए वो वही पानी इस्तेमाल कर रहे हैं, हमारे ये पता नहीं क्या कर रहे हैं। 8 या 7-8 ये अभी भी इनके प्रोजेक्ट ऐसे जिसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इनको पैसा दिया हुआ है। जो पहल के प्रोजेक्ट है वो तो इनके बस में है नहीं, ना ही उससे उसके ऊपर कोई कार्रवाई हो रही। नए प्रोजेक्ट के लिए पैसा मांगते रहते हैं और करना कुछ नहीं। तो मैं इस सरकार से ये अनुरोध करूंगा कि हम ग्रामवासियों की इतनी मजबूरियों को ध्यान में रखते हुए इन प्लांट्स को सबसे पहले इनको ठीक किया जाए जो पहल के प्लांट है। अगले प्लांट तब लगे जब इन प्लांटों की वर्किंग ठीक हो। धन्यवाद।
जो संज्ञान में मेरे है कि वहाँ से लीकेज हो रही है और कुछ जो है वहाँ पे, क्योंकि आगे ठेके पे दिया हुआ है, वो लोग खोल देते हैं, जो गंदा पानी होता है वो खोल देते हैं, जो कि लोगों के ज़मीनें ख़राब कर रहे हैं, पशु भी पानी नहीं पी रहे। मेरे बिल्कुल संज्ञान में है और डिपार्टमेंट से भी बात टेकअप कर ली है। अगर डिपार्टमेंट समय पे काम नहीं करेगा तो उनके खिलाफ, अधिकारियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करी जाएगी।
दूसरा सर, जिस तरह से वहाँ के गांव के लोगों का आरोप है कि।
तो मैं आपको बोल रहा हूँ, एक अल्टीमेटम लास्ट दिया जाएगा अधिकारियों को, कोई नहीं होगा तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई लाई जाएगी।
Himachal plus news के लिए शिमला से पुष्पेंद्र चौधरी की रिपोर्ट।